स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Yojna gyan4u में, जहां हम आपके लिए सरकार द्वारा लाई गई नई नई योजनाएं और उनकी अपडेट हर रोज आपके सामने लेकर आते हैं। आज हम आपके लिए लेके आए हैं सीनियर सिटीजन्स आईडी कार्ड। अब नए नियमों के तहत बनेगा सीनियर सिटीजन्स कार्ड। हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि ऑनलाइन आप कैसे बनवा सकते हैं, कौन सी साइट है। अगर आप किसी भी स्टेट के हैं तो भी आप सीनियर सिटीजन्स आईडी कार्ड बनवा सकते हैं। तो आइए जानते हैं पूरी जानकारी क्या है। हम आपको इस वीडियो में ऐसा दिखाएंगे। आवेदन फार्म पूरा देख सकते हैं आप, यहाँ पे आवेदन फार्म है, ये आपको सबमिट करना है। ये कैसे करना है और कैसे आपके पास आएगा ये आवेदन फार्म, वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी तुरंत मिल सके। वीडियो पसंद आए और फ़ायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। सीनियर सिटीजन्स कार्ड के काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं। ऐसे में अब सरकार की ओर से सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के नियमों में बड़ा बदलाव कर दिया गया है। आइए जानते हैं क्या है सीनियर सिटीजन्स बनवाने के नए नियम। भारत सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिकों के कल्याण के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिनका लाभ पाने के लिए बुजुर्गों के पास वरिष्ठ नागरिक कार्ड 2023 होना बहुत जरूरी है, जो केंद्र सरकार द्वारा 60 वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों के लिए जारी किया जाता है। उम्र के साल के लिए ये 60 वर्षों से अधिक के लिए जारी किया जाता है। सीनियर सिटीजन्स कार्ड वरिष्ठ नागरिक कार्ड एक वरिष्ठ नागरिक के पहचान प्रमाण के रूप में कार्य करता है। इस कार्ड के माध्यम से वरिष्ठ नागरिकों को भारत सरकार और राज्य सरकारों द्वारा संचालित विभिन्न सरकारी योजनाओं के माध्यम से विभिन्न प्रकार की सेवाएं मिलती हैं। अगर आप भी भारतीय हैं और आपकी उम्र 60 साल है तो आपको बिना देर किए अपना वरिष्ठ नागरिक कार्ड बनवा लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास यह कार्ड नहीं है तो आप कई तरह की सेवाएं पाने से वंचित रह जाएंगे। अगर आप वरिष्ठ नागरिक कार्ड बनवाना चाहते हैं लेकिन आपको वरिष्ठ नागरिक कार्ड ऑनलाइन बनाने की प्रक्रिया के बारे में नहीं पता है तो आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वरिष्ठ नागरिक कार्ड ऑनलाइन कैसे बना सकते हैं। इसके अलावा सीनियर सिटीजन्स कार्ड से आपको क्या-क्या सुविधाएं मिल सकती हैं, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में जानेंगे।
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिकों को कई प्रकार के स्वास्थ्य संबंधी, आर्थिक समस्या संबंधी और पेंशन संबंधी लाभ प्रदान किए जाते हैं। वरिष्ठ नागरिकों को ये सभी सुविधाएँ प्रदान करने के लिए सरकार द्वारा सीनियर सिटीजन्स कार्ड आईडी दी जाती है। सीनियर सिटीजन्स कार्ड वरिष्ठ नागरिक कार्ड की मदद से भारत में रहने वाले वरिष्ठ नागरिक सरकार द्वारा प्रदान की जाने वाली कई प्रकार की सेवाओं के साथ साथ निजी योजनाओं के तहत भी लाभ उठा सकते हैं। यह कार्ड भारत सरकार द्वारा 60 वर्ष या उससे अधिक आयु के नागरिकों के लिए जारी किया जाता है, जिसमें नागरिक का ब्लड ग्रुप, आपातकालीन मोबाइल नंबर, एलर्जी और अन्य स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी जाती है, जिसके लिए वरिष्ठ नागरिकों को ऑनलाइन आवेदन करना होता है। लेकिन अधिकांश सेवारत नागरिकों के लिए वरिष्ठ नागरिक कार्ड आईडी कैसे बनाया जाए अथवा वरिष्ठ नागरिक कार्ड बनवाने के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें के संबंध में जानकारी ही नहीं है, जिसके कारण उन्हें सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने पड़ते हैं। आपकी इस समस्या का समाधान करने के लिए इस वीडियो में सीनियर सिटीजन्स कार्ड ऑनलाइन कैसे बनाएँ के बारे में विस्तार से हम आपको बता रहे हैं। अगर आप भी ऑनलाइन सीनियर सिटीजन्स कार्ड कैसे बनाएँ के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ अंत तक जरूर बने रहें। वरिष्ठ नागरिक कार्ड का उद्देश्य क्या है? भारत सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिक पहचान पत्र जारी करने का मुख्य उद्देश्य देश के वरिष्ठ और गरीब नागरिकों को विभिन्न प्रकार की सरकारी और निजी सुविधाओं का लाभ इस कार्ड के माध्यम से प्राप्त कराना है, ताकि इसके माध्यम से वरिष्ठ नागरिक सेवाओं का लाभ प्राप्त किया जा सके। यह कार्ड एक अच्छा और सुखी जीवन जीने के लिए है। सीनियर सिटीजन्स कार्ड वरिष्ठ नागरिक कार्ड के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिकों को कई प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी सेवाएँ, पेंशन सेवाएँ और आर्थिक सेवाएँ प्रदान की जाती हैं। इसे बनवाने के लिए आवेदक की आयु 60 वर्ष या उससे अधिक होना अनिवार्य है। वरिष्ठ नागरिक कार्ड के लाभ जान लेते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि भारत सरकार के द्वारा देश के वरिष्ठ नागरिकों के लिए वरिष्ठ नागरिक आईडी कार्ड जारी किया जाता है, यानी सीनियर सिटीजन्स आईडी कार्ड जारी किया जाता है। यह एक ऐसा कार्ड है जिसके माध्यम से वरिष्ठ नागरिकों को कोई प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं, जिनमें से कुछ का विवरण हम आपको बता दे रहे हैं। वरिष्ठ नागरिक कार्ड की सहायता से वृद्धजन कई प्रकार की सरकारी सेवाओं के साथ साथ प्राइवेट स्कीम्स का लाभ ले सकते हैं। सीनियर सिटीजन्स कार्ड के माध्यम से लाभार्थी सरकारी अस्पतालों में मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। सरकार के द्वारा चलाई जाने वाली पेंशन योजना का लाभ भी वरिष्ठ नागरिक आईडी कार्ड से प्राप्त किया जा सकता है। इस कार्ड से सहायता के वरिष्ठ नागरिक बीमा और बचत योजनाओं के भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप एक वरिष्ठ नागरिक हैं और आप अपना सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के लिए ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके पास कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज होने चाहिए।
क्योंकि बिना इसके आप सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे। आपकी सुविधा के लिए हमें सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के लिए आवश्यक दस्तावेज हम आपको बता दे रहे हैं। सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के लिए आवेदनकर्ता के पास पंचांग प्रमाण के लिए आधार कार्ड होना चाहिए। भारत सरकार के द्वारा केवल 60 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों के लिए वरिष्ठ नागरिक कार्ड जारी किया जाता है, इसलिए आवेदनकर्ता के पास आयु प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। वरिष्ठ नागरिक प्रमाण पत्र बनवाने के लिए निवास प्रमाण निवास प्रमाण के लिए राशन कार्ड, चुनाव कार्ड या बिजली या फोन बिल आदि का भी जरूरत पड़ती है। इसके अलावा आयोजक की चिकित्सा रिपोर्ट के लिए ब्लड ग्रुप, एनर्जी रिपोर्ट और दवाई संबंधित विवरण की मांग की जाती है। इसके अलावा आपके पास कम से कम तीन पासपोर्ट साइज फोटो, एक चालू मोबाइल नंबर होना जरूरी है। सीनियर सिटीजन्स कार्ड ऑनलाइन कैसे बनवाएं, अब आपका हम जवाब देने वाले हैं। अगर आप घर बैठे अपने senior citizens card, ID card बनवाने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, लेकिन आपको इसकी आवेदन प्रक्रिया के बारे में जानकारी नहीं है, तो आप हमारे द्वारा बताए गए स्टेप्स को फॉलो करके सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने हेतु ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वरिष्ठ नागरिक पहचान पत्र बनवाने के लिए सर्वप्रथम आवेदक को अपने राज्य की अधिकृत वेबसाइट पर जाना होगा। हम आपको इसमें दूसरा तरीका भी बताएंगे अगर आपसे इस तरीके से नहीं हो पा रहा। आप अपने राज्य की अधिकृत वेबसाइट के माध्यम से ही सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने के लिए आवेदन फार्म प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको दिल्ली का सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनाने का प्रोसेस के बारे में बता रही हूँ। अगर आप दिल्ली राज्य के निवासी हैं तो आप इस लिंक पर जा सकते हैं, senior citizen dot Delhi police dot G O V dot in पर क्लिक करके दिल्ली राज्य की अधिकृत वेबसाइट पर आप जाके ये कार्ड बनवा सकते हैं। इसके अलावा दूसरा तरीका है, अगर आप किसी भी राज्य से हैं और आप वरिष्ठ नागरिक कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आप गूगल पर जाएं और वहां पर W W W dot senior citizens card dot com की खोज करें। उसके बाद आपको ये स्क्रीन पे जैसा दिख रहा है वैसा दिखाई देगा senior citizens card application form. आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर आवेदन फार्म खुल जाएगा। आवेदन फार्म खुलने के बाद इसमें आपको जो चीज़ें पूछी गई हैं वो आपको बताना है। जैसे कि सबसे पहले आप पढ़ सकते हैं, आवेदन फार्म है, इसमें आवेदक का विवरण चाहिए जिसमें लिखा है इसे उस आवेदक द्वारा भरा जाना है जिसने भरने की तिथि को 60 वर्ष की आयु पूरी कर ली है। उसके बाद है आवेदक का नाम, आपको अपना नाम सही सही दर्ज करना है। फिर है जन्म की तारीख, जन्म की तारीख भरनी है। उसके बाद है ब्लड ग्रुप।
उसके बाद आपको ब्लड ग्रुप भरना है, फिर है आपका पता और राज्य कौन सा है वो आपको चुनना है, पिन कोड बताना है अपना और तालुका बताना है, फ़ोन नंबर बताना है दस अंकों का जो आपका चालू हो और आधार कार्ड से जुड़ा हुआ हो। उसके बाद है मेल पता, अगर आपका कोई ईमेल आईडी है तो आप वो भर सकते हैं। उसके पास है सापेक्ष विवरण, यानी कि आपातकालीन स्थिति में व्यक्ति से संपर्क करें। अगर आपका कोई संबंधित है, कोई पुत्र या पत्नी, किसी का भी आप यहाँ पे नाम दर्ज कर सकते हैं और उसका मोबाइल नंबर। उसके बाद आपको ये जो ब्लू कलर का दिख रहा है सबमिट बटन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका ये ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा। उसके बाद शिपिंग का पता आपको बताना है यहाँ पे क्लिक करके। उसके बाद भुगतान करें डाक द्वारा दस्तावेजीकरण, जो भी इसका पैसा लगेगा, फीस लगेगी, वो आपको जमा करना है। उसके बाद आपको सीनियर सिटीजन्स कार्ड मिल जाएगा। इसको आप सही तरीके से भर के वरिष्ठ नागरिक कार्ड प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले आप इसके टर्म्स और पॉलिसीज़ अच्छे तरह से एक बार चेक जरूर कर लें। आशा करते हैं जानकारी फ़ायदेमंद होगी और आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे। और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल के साथ बने रहें। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, साथ में बेल आइकन की घंटी दबानी है ताकि आपको videos की जानकारी जल्द मिल सके। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें ताकि वो भी सीनियर सिटीजन्स कार्ड बनवाने का फ़ायदा ले सकें। धन्यवाद।